हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम डिस्कशन करने वाले हैं निफ्टी 50 के बारे में। बैंक निफ्टी का डिस्कशन हम कर चुके हैं, जो कि वीडियो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी, काफ़ी पसंद भी आई। अब यहाँ पे हम निफ्टी 50 का डिस्कशन करने वाले हैं। कुछ सिमिलैरिटीज हमने बैंक निफ्टी में भी देखी थी, डिस्कशन किया था, लेकिन एक बार यहाँ पे भी नजर डाल लेते हैं। अगर आप देखेंगे बैंक निफ्टी में जो ये ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट मिला है, ये लास्ट आवर में मिला था। यहाँ पे भी मार्केट ने एक पैटर्न बनाया था, उसका ब्रेकआउट दिया था। यहाँ पे हमें काफी ब्रेकआउट देखने को मिले थे। पहला ब्रेकआउट कौन सा था? मार्केट ने Previous Day High का ब्रेकआउट दिया था। दूसरा यहाँ पे क्या देखेंगे, ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया था। तीसरा मार्केट ने यहाँ पे 48,000 का ब्रेकआउट दिया था। चौथा मार्केट ने यहाँ पे इस पैटर्न का ब्रेकआउट दिया था। लेकिन अगर निफ्टी 50 में बात करेंगे, निफ्टी 50 में आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट शुरुआत में ही मिल गया और उसके बाद मार्केट साइडवेज हो गया, और फिर साइडवेज होने के बाद एक लास्ट टाइम में भी आपको ब्रेकआउट मिला है। तो यानी कि पहले आपको इस ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट मिला, फिर जो मार्केट ने नया ट्रेडिंग डे हाई बनाया था उसका ब्रेकआउट मिला। यानी कि ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट आपको यहाँ पे दो दो बार मिला है। पहले इस वाले ट्रेडिंग डे हाई का, फिर नया ट्रेडिंग डे हाई आपके लिए बन गया, फिर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया। और यहाँ पे बैंक निफ्टी में भी आपको ब्रेकआउट मिला है। लेकिन निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज की सिचुएशन अलग है। इसने कहीं ना कहीं जहाँ से ओपनिंग ली थी वहीं से रिजेक्शन दिखाया, और ये रिजेक्शन उसने 14 को भी दिखाया था। 14 को जो डे हाई लगा था उसी जोन से ये रिजेक्शन दिखाने की, यानी कि निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी ये अभी एक रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है। तो अभी हम डिस्कशन करने वाले हैं निफ्टी 50 के बारे में, थोड़ा सा डिटेल में डिस्कशन करेंगे। पहले लॉजिक समझेंगे, फिर नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए हमें किस तरीके से तैयार रहना चाहिए उन चीजों को यहाँ पे थोड़ी सी समझने की कोशिश करेंगे। इस बीच आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नए हो सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेंगे। फिलहाल हम लॉजिक की तरफ चलते हैं। यहाँ पे अगर आप सिचुएशन देखेंगे, मार्केट में एक पहले गैप अप ओपनिंग हुई, फिर मार्केट ने एक रिट्रेसमेंट दिया, कहीं ना कहीं गैप को फिल करने की कोशिश की, फिर मार्केट जब सपोर्ट लेके गया आपको यहाँ पे एक ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया मार्केट ने। एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए यहाँ पे हो सकती थी जब मार्केट आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दे रहा था। उसके बाद देखो सिचुएशन को समझना चाहिए आपको। यहाँ पे मैं आपको एक बात और समझाता हूं। ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव बना हुआ है भाई, ये आपको एक नेगेटिव अपॉर्चुनिटी बनी थी, कहीं ना कहीं आपके लिए उम्मीद थी कि भाई सपोर्ट कहां पे हो सकता है, Previous Day High पे हो सकता है या मार्केट गैप फिलिंग के लिए जा सकता है, लेकिन ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहा है। फिर से समझो, ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहा है। अगर इस सिचुएशन को पकड़ते भी तो हाफ क्वांटिटी के साथ पकड़ना है था, नहीं तो अवॉइड करना था। पहली चीज समझ में आई। दूसरी चीज को समझो, अगर मार्केट ने यहाँ से आपको ये मोमेंटम दिया है, फिर से मार्केट ने एक ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश की है, भाई यहाँ पे आपके लिए जो अपॉर्चुनिटी बनी थी ट्रेडिंग डे हाई के ब्रेकआउट वाली, अब मार्केट इसके अपोजिट चल रहा है, या तो मार्केट अपने ट्रेडिंग डे लो को निकाले, तब आप सोच सकते हैं इस अपॉर्चुनिटी के बारे में, या फिर मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग पे सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटी, प्रीवियस डे हाई पे सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटी, या मार्केट यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग से अगर नीचे चलना शुरू हो जाता तब आप नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटी के बारे में सोच सकते थे, वो भी ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में, तो हाफ क्वांटिटी में। तो बेहतर क्या है, इन चीजों को अवॉइड करो जो मार्केट ये रिट्रेसमेंट दिखाता है, क्योंकि मार्केट ऐसे कभी भी नहीं जाता, ये आपको इस तरीके से लेके चलता है, या फिर ऊपर जाएगा, साइडवेज हो जाएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर ऐसे, फिर साइड, मतलब इस तरीके से, तो साइडवेज जाएगा या कुछ रिट्रेसमेंट दिखाएगा। तो इसका मतलब ये नहीं होता कि मार्केट नेगेटिव साइड में चलना शुरू हो गया है तो आपको नेगेटिव साइड में अपॉर्चुनिटी के लिए पकड़ना चाहिए मार्केट को। समझ में आया? क्योंकि अगर ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश करोगे, खास करके बुल रन में, तो ट्रैप हो जाओगे। तो बेहतर रहेगा कि ट्रेंड की डायरेक्शन में ही अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करो। जैसे कि अब आपके लिए अगर मार्केट ये रिट्रेसमेंट दिखा रहा है तो आपको नेगेटिव साइड ट्रेड में बैठने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मार्केट में जो भी मोमेंटम आया है कुछ ना कुछ रिट्रेस करके मार्केट ऊपर चलेगा। तो अपॉर्चुनिटी कब है? जब मार्केट इस जोन को निकालेगा, इस वाले ट्रेडिंग जोन को मार्केट निकालेगा, तब अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि मार्केट आपको ट्रेडिंग डे हाई का फिर से ब्रेकआउट देगा, क्योंकि पहले जो ट्रेडिंग डे हाई आपके लिए था, नया ट्रेडिंग डे हाई ये बन चुका है। सिचुएशन समझ में आ रही है कि नहीं, जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्लियर है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। आइए अब हम यहाँ पे कुछ वन डे के टाइम फ्रेम पे चीजें देखने की कोशिश कर रहे हैं। अभी भी मार्केट में कोई नेगेटिव सेंटीमेंट नजर नहीं आया है। अगर आप निफ्टी 50 में देख रहे हैं, यहाँ मार्केट ने एक टाइम स्पेंड जरूर किया था, वो चीज आपके साथ डिस्कस की गई थी। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है या तो वो कुछ रिट्रेसमेंट लेगा या साइडवेज फेज में जाएगा, फिर ब्रेकआउट देगा। अभी टोटल बुलिशनेस ही नजर मार्केट में आ रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप एग्रेसिवली बाइंग साइड जाओ। बेहतर मैं आपको हमेशा एक ही सजेशन देता हूं कि आप कोई सा भी सेटअप जानते हो, कोई भी स्ट्रेटजी जानते हो, अगर आपको वो बनती हुई मार्केट में दिखाई दे रही है तो काम करो, नहीं तो काम मत करो। भले ही स्टॉप लॉस हिट हो जाए, वो एक अलग पार्ट होता है, लेकिन अगर अपॉर्चुनिटी नहीं नजर आ रही है तो जबरदस्ती ट्रेड लेने की कोशिश मत करो। अगर अपॉर्चुनिटी हाथ से भी निकल गई है तब भी आपको जबरदस्ती ट्रेड लेने की गलती नहीं करनी है। यहाँ तक आपकी चीजें क्लियर होगी, क्लियर हो गए, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। आइए अब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चीजों को समझने की कोशिश करते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें निकल के आती है। पहले तो ये जरूरी चीजें मार्क कर लेते हैं जो हमें मार्केट में दिखाई दे रही है। पहला हमें पता है प्रीवियस डे हाई है, दोस्तों इन्हें मार्क करने से पहले मैं आपको बता दूं कि फिलहाल 50% का ऑफर चल रहा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। काफ़ी लोगों को ये कंफ्यूजन हो रहा है कि 50% का ऑफर कैसे लगाएं। जैसे ही आप एप्लीकेशन पे जाएंगे, किसी भी कोर्स पे जाएंगे तो आपको अवेलेबल ऑफर के नीचे 50% का कूपन दिखाई देगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ऑटोमेटिकली 50% एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे कूपन कोड अप्लाइड, तो यहाँ पे आप जाएंगे आपका 50% ऑफ हो चुका है। अवेलेबल ऑफर के नीचे आपको एक कूपन दिख जाएगा। अगर आप इस कूपन पे क्लिक नहीं करेंगे तो ऑफर एक्टिवेट नहीं होगा। तो उम्मीद है आपका कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। जो लोग कमेंट कर रहे थे उन्हें चीजें समझ में आ गई होगी। आइए अब हम यहाँ पे सिचुएशन समझते हैं। आपके लिए इंपॉर्टेंट जोन क्या हो गया, Previous Day High हो गया। ये आपके लिए क्या है, ये प्रीवियस डे क्लोजिंग है। ये वाला आपके लिए क्या है, ये वाला आपके लिए है Previous Day Low. ठीक है, मार्केट ने इस जोन में भी टाइम स्पेंड किया है तो इसे भी मार्क कर लेते हैं। इतनी चीजें हमें प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग ऑलरेडी मार्केट में दिखाई दे रही है। अब एक एक चीज को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है इस सिचुएशन पे, तो इस सिचुएशन पे हम एक बात ऑब्जर्व कर रहे हैं, Previous Day High और प्रीवियस डे क्लोजिंग दोनों पास में दिखाई दे रहे हैं कि नहीं? सभी को पास में दिखाई दे रहे हैं, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। तो इसका मतलब अगर हम पॉजिटिव साइड जाना चाहते हैं या पॉजिटिव साइड जाने की सोच भी रहे हैं तो इन दोनों से मार्केट ऊपर रहना चाहिए। यानी कि हमें Previous Day High का अगर ब्रेकआउट मिलता है उसी के बाद हम पॉजिटिव साइड सोचेंगे, अगर फॉलोअर ब्रेकआउट मिलने के बाद फॉलोअर कैंडल भी मिलती है। पहली चीज समझ में आ गई। दूसरी चीज, मार्केट ने इतना मोमेंटम दे दिया है, अगर उसके बाद मार्केट साइडवेज हो जाए उसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं है ना, वो भी चीज हम समझ सकते हैं क्योंकि हमने अभी तो समझा पूरी वीडियो में, हम एक ही बार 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 समझ रहे हैं। अगर मार्केट मोमेंटम दिखाता है या तो वो कुछ रिट्रेसमेंट दे के ऊपर चलेगा या फिर वो मोमेंटम दे के कुछ साइडवेज जाएगा। यही तो अपॉर्चुनिटीज बन सकती है। अगर यहाँ पे कुछ साइडवेज मोमेंटम टाइम स्पेंड करता है या मार्केट हमें ब्रेकआउट दे के आपने एंट्री बना ली और मार्केट उसके बाद साइडवेज जाने की कोशिश करना है तो तब भी एग्जिट मार लेना, क्योंकि साइडवेज मार्केट में आपको नहीं रहना है, बस वो आपके प्रीमियम को गलाने की कोशिश करेगा। जैसे यहाँ पे मार्केट ने किया है, वो आपको प्रीमियम को धीरे धीरे गला देगा, तो बेहतर है उस मार्केट से निकल लो। समझ में आ गया। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, अब यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग से अगर मार्केट नीचे चलना शुरू हो गया तो हमारे दिमाग में पहली बात आएगी कि नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटी बन सकती है, दूसरी बात आएगी ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव है, तीसरी बात आएगी हम ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश करें तो इसलिए हाफ क्वांटिटी में काम करेंगे।
सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज क्या बनेगी? इस वाले जोन में सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज है, इससे अगर मार्केट ब्रेकडाउन देके नीचे निकला तो प्रीवियस डे लो पे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज है। वहीं पे अगर आपको गैप अप ओपनिंग मिलती है, दोस्तों गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होगा तो उसकी जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अब गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो डिस्कस करने से पहले हम 15 को समझते हैं। 15 को भी मार्केट ने एक गैप अप ओपनिंग दी, एक रिट्रेसमेंट दिखाया, कहीं ना कहीं सपोर्ट की पॉसिबिलिटी थी यहाँ पे प्रीवियस डे हाई पे और प्रीवियस डे क्लोजिंग पे, अगर 15 की बात करें। लेकिन अगर मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे निकल जाता तो और भी नेगेटिव मोमेंटम मार्केट में आने की पॉसिबिलिटीज हो सकती थी। सेम वही सिनेरियो हम यहाँ देखेंगे, अगर गैप अप ओपन होकर मार्केट रिट्रेसमेंट की तरह नीचे आया, अगर प्रीवियस डे हाई के आसपास ही मार्केट गैप अप ओपन होकर नेगेटिव कैंडल बनाता है तो नेगेटिव साइड तब तक नहीं बैठना है जब तक मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे नहीं चलता। समझ में आया? और अगर बैठना भी पड़ा तो हाफ क्वांटिटी में, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो पहली पॉसिबिलिटीज होगी। लेकिन अगर मार्केट गैप अप ओपन होके ही वहीं पे ही कोई पैटर्न बना के कोई या कुछ टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे के चलने लग गया तो पॉजिटिव साइड आपके लिए अपॉर्चुनिटीज हो सकती है। लेकिन कुछ सावधान रहना, थोड़ा भी साइडवेज होते ही आपको तुरंत मार्केट से निकलना है, क्योंकि मार्केट ने ऑलरेडी ही एक मोमेंटम देना शुरू कर दिया है, हो सकता है कुछ साइडवेज जाए। समझ में आ गया? वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग देगा, उस सिचुएशन पे क्या कर सकते हैं? उस सिचुएशन पे आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज कहाँ है? इन जोन में थी, या आपके लिए प्रीवियस डे लो है, यहाँ पे मार्केट ने पहले भी टाइम स्पेंड किया हुआ है। अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देता है, अगर इन्हीं सपोर्ट के आसपास गैप डाउन ओपनिंग दे दी तो आपको नेगेटिव साइड नहीं जाना है भाई, जब तक इस वाले सपोर्ट जोन को नहीं निकाल देता, अगर निकालता है टाइम स्पेंड करके तब भी हाफ क्वांटिटी में जाना है। दूसरा, एक बड़ी गैप डाउन ओपनिंग दे चुका होगा तो बेहतर है ट्रेड को अवॉइड करना है, हो सकता है मोमेंटम ज्यादा ना आए। लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग देके मार्केट अपने ट्रेडिंग डे हाई को निकालता है तो उस सिचुएशन पे हम ये देखेंगे प्रीवियस डे क्लोजिंग और प्रीवियस डे हाई से ट्रेडिंग डे हाई कितनी दूर है। अगर इसी सपोर्ट जोन के आसपास है, ब्रेकआउट देके चलता है तो आपके लिए रेजिस्टेंस हो जाएंगे। अगर इन्हीं के आसपास ट्रेडिंग डे हाई बन रहा है तो ट्रेड मत करना जब तक कि प्रीवियस डे हाई से ऊपर नहीं निकलता। हो सकता है उसी ट्रेडिंग डे हाई और प्रीवियस डे हाई के बीच में मार्केट साइडवेज हो जाए। समझ में आ गया, क्लियर हो गया दोस्तों। 50% का ऑफर कैसे लेना है वो आपको पता लग गया, कूपन को कैसे अप्लाई करना है वो भी आपको पता लग गया। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन लिंक मिल जाएगा। फिलहाल वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना जिससे आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.